Hello friends, 3dm smart cad channel में आप लोगों का स्वागत है। इस चैनल में हम लोग 3d modelling तथा कैड डिज़ाइनिंग सीखेंगे और कैड डिज़ाइनिंग के बारे में डिटेल्स डिस्कस करेंगे अलग अलग tutorial द्वारा। काफ़ी सारे लोगों के मन में यही सवाल आता है, cad kya hai, इसमें कौन सा काम होता है, jewellery इंडस्ट्री में इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है। आप लोगों का ये सभी सवालों का आंसर देने को कोशिश करूँगा मैं इस वीडियो में। बिना स्किप किए आप लोग ये वीडियो देखते रहिए। अगर आप नए हो इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं कैड डिज़ाइन के रिलेटेड और भी इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहूँगा जो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। और बेल आइकन को दबाना भी मत भूलना, क्योंकि इस चैनल से रिलेटेड जितना वीडियो मैं लाता रहूँगा उसका सबसे पहला नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाएगा। तो शुरू करते हैं, लेट्स स्टार्ट. पहले तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, साल 1957, आज से पैंसठ साल पहले की बात है, एक American computer scientist doctor Patrick J Hanratty ने फर्स्ट न्यूमेरिकल कंट्रोल सिस्टम बनाया था, जिसे बाद में computer-aided design तथा cad का नाम दिया गया है। इसीलिए DR.Patrick J. Hanratty को Father of CAD का नाम से भी जाना जाता है। आज के डेट में cad बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है। काफ़ी सारा लोग कैड डिज़ाइनिंग में अपना करियर बना रहा है, काफ़ी सैलरी भी अर्न कर रहा है, फॉरेन कंट्री में जाके जॉब भी कर रहा है। मतलब नेशनल इंटरनेशनल मार्केट में बहुत ही ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है इस cad करियर में। डिज़ाइन प्रक्रिया में सहायता करने के लिए कंप्यूटर आधारित सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाता है। इसी प्रोसेस को cad कहते हैं। cad software अक्सर विभिन्न प्रकार के इंजीनियर और designer द्वारा 2D और 3D मॉडल बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। designer और इंजीनियर लोगों का वर्कफ्लो को इंक्रीज करके डिज़ाइन क्वालिटी को इम्प्रूव करने cad का इस्तेमाल किया जाता है। cad software का आउटपुट फाइल सभी इलेक्ट्रॉनिक फाइल के रूप में आता है, तब उसको रिकरेंट पैटर्न डिटेक्शन तथा आरपीडी बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कैड डिज़ाइन का उपयोग अलग-अलग प्रोफेशन में किया जाता है, जैसे कि architectural designer, automobile engineers, jewellery designers, graphic designer, fashion designer, game designer, product designer और तो और फिल्म इंडस्ट्री में भी cad का इस्तेमाल किया जाता है।
पहले ज़माने में क्या होता था, डिज़ाइन को हाथों से बनाया जाता था, पेपर और पेंसिल का इस्तेमाल करके। लेकिन आज के ज़माने में टेक्नोलॉजी काफ़ी एडवांस हो चुकी है, अभी सारा काम कंप्यूटर में ही किया जाता है। वैसे तो काफ़ी सारा software है कैड डिज़ाइन बनाने के लिए, लेकिन अलग-अलग software अलग-अलग प्रोफेशन में इस्तेमाल किया जाता है। बेसिकली हम लोग jewellery डिज़ाइन के बारे में बात करने वाले हैं। आज का डेट में jewellery इंडस्ट्री में भी cad का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। काफ़ी सारा software भी है jewellery कैड डिज़ाइन बनाने के लिए, जैसे कि Rhinoceros, Matrix, Jewel CAD, Blender, ZBrush. इसका कुछ सपोर्टिंग software भी है, जैसे कि टीस्प्लान, क्लैहू, एम्बोस, मैजिक्स। jewellery में cad का बेनिफिट क्या है आप लोगों को थोड़ा बता देता हूँ। लगभग सभी प्रोडक्ट डेवलपिंग प्रोसेस में मॉडल के रूप में पहले एक सिंगल पीस बनाया जाता है, जिसे मास्टरपीस कहते हैं। jewellery इंडस्ट्री में भी छोटा बड़ा कुछ भी काम बनाने से पहले मास्टरपीस बनाना पड़ता है। पहले क्या होता था, jewellery जो वर्कर है, वर्कर द्वारा मास्टरपीस हैंडमेड बनाया जाता था, मतलब हाथों से बनाया जाता था, जो बनाने के लिए वर्कर लोगों को दो तीन दिन या तो हफ्ता भर लग जाता था। लेकिन cad आने से मॉडल अभी कंप्यूटर में बनाया जाता है, हफ्ता भर का काम अभी एक दो घंटे में भी बनाया जा सकता है। उस टाइम मॉडल हैंडमेड बनाया जाता था, इसके लिए मेटल वेस्टेज भी बहुत ज़्यादा होता था, लेकिन cad आने से वो मेटल वेस्टेज भी बहुत ज़्यादा कम हो गया है। पहले जो काम दस ग्राम में बनता था, cad में वो अभी पाँच ग्राम में भी बनाया जा सकता है। cad में मॉडल बहुत डेलिकेटेड भी बनाया जा सकता है और परफेक्शन भी सही रहता है। और भी काफ़ी सुविधाएँ हैं, जैसे कि मॉडल रेडी होने से पहले रेंडर द्वारा फोटो रियलिस्टिक पिक्चर और थ्री डी वीडियो रेंडरिंग भी बनाया जा सकता है। वॉल्यूम द्वारा मॉडल का वेट भी चेक किया जा सकता है। cad मॉडल का थ्री डी फाइल एक बार बनने के बाद वो फाइल द्वारा बीस पच्चीस साल बाद भी सेम मॉडल रिपीट किया जा सकता है। और भी बहुत सारा सुविधा है। काफ़ी सारा इंस्टीट्यूट है जहां कैड डिज़ाइनिंग सिखाया जाता है, लेकिन वहां पर सीखने के लिए बहुत ही हाई फीस पे करना पड़ता है, जो किसी नॉर्मल पर्सन के लिए उतना फीस अफोर्ड करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। कैड डिज़ाइनिंग सीखने के लिए एक कंप्यूटर या तो लैपटॉप का होना बहुत ज़रूरी है और उसमें cad का software भी होना चाहिए। अगर किसी को software इंस्टॉल करना नहीं आता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसका भी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा।
जिसको कैड डिज़ाइनिंग में इंटरेस्ट है और कैड डिज़ाइनिंग सीखना चाहता है, उन लोगों को मैं बोलना चाहूँगा मेरा इस चैनल के साथ जुड़े रहिए और भी अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग वीडियो लाने वाला हूँ मैं, जिसमें मैं छोटा छोटा पॉइंट अच्छे से डिस्कस करूँगा। तो गाइज़ आज का वीडियो इतना ही। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो मैं जल्दी शेयर करने वाला हूँ आप लोगों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।